जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और रमदान स्पेशल रेसिपी आज हम बनाएंगे कीमा पराठा जो सूरत के रांदेर की एक पोप्यूलर डिस है जिसे रंगूनी पराठा के नाम से भी जाना जाता है इससे पहले हमने ये रेसिपी आपके साथ सेर की थी लेकिन उसे हमने चिकन से बनाया था अगर आपने हमारी तंदूरी चिकन पराठा की रेसिपी नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लेकिन आज हम ये पराठे मतन के कीमे से बनाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सोफ्ट हमारे पराठे बनकर तयार होने वाले हैं तो सबसे पहले हम पराठे के लिए आटा लगा कर तयार करेंगे इसलिए हमने दो कप मेदा लिया है बजन के हिसाब से ये धाइसो ग्राम है इसमें हाफ टी स्पून नमक और एक टेबल स्पून तेल डाल कर अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी एट करते जाएंगे और इसका बिल्कुल सोफ्ट आटा लगा कर तयार करेंगे आटा लगाते वक्त एक बात का ध्यान रखेंगे कि हमें इसे बिल्कुल भी सक्त नहीं करना तो इस तरह से हम इसका सोफ्ट आटा लगा कर तयार करेंगे और इसके लिए हमने एक कप पानी लिया था लेकिन इसमें से तीन से चार टेल स्पून जितना पानी बच गया है और अब हम इसकी सर्फेस पर थोड़ा सा तेल एपलाई कर देंगे इसकी सर्फेस को पूरी तरह तेल से कवर कर देंगे और इसे कवर करके आधे घंटे के लिए रख देंगे तो वो जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक हम कीमे की फीलिंग तयार कर लेंगे तो हमने यहाँ पर पेन में एक टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है और इसमें हम एट करेंगे धाइसो ग्राम मतन का कीमा तो हमने यहाँ पर रेग्यूलर फेट के साथ वाला कीमा लिया है और हाई फ्लेम पर हम इसे तेल में फ्राई करेंगे पांच मिनिट तक हाइ फ्लेम पर तेल में फ्राई करने के बाद आप देखेंगे किमे का कलर चेंज होने लगा है और इसमें से काफी सारा पानी भी रिलीज होने लगा है तो इस टेश पर हम इसमें टेश्ट के अकोर्डिंग नमक डाल देंगे हमने यहाँ पर 3x4 टेबल स्पून यानि की पोना चमश नमक डाला है अच्छे से मिला लेंगे और अभी भी हमने गेस की फ्लेम को हाई रखा है और हाई फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक की इसका पानी सूखने ना लगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका पानी सूखने तक और इसमें से तेल लिलीज होने तक हमने इसे हाई फ्लेम पर पकाया और इस टेश पर हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और छोटी हरीमिश का पेस्ट एट कर देंगे तो एक टेबल स्पून भर के हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट एट कर दिया और इसी के साथ हम इसमें एट करेंगे हाफ टेबल स्पून छोटी हरीमिश का पेस्ट अच्छे से मिला लेंगे और अद्रक लसन की कच्छी स्मेल दूर होने तक हम इसे कुछ देर तक खीमे के साथ मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे कुछ देर तक पकाने के बाद अब हम गेस की फ्लेम को लोग कर देंगे और इसमें एड़ करेंगे सुखे मसाले जैसे की एक टीस्पून लाल मिश पाउडर, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टीस्पून गरम मसाला, हाफ टीस्पून काली मिश पाउडर और हाफ टीस्पून जीरा पाउडर क्यूंकि हमने इसमें छोटी हरी मिश का पेस्ट भी एड़ किया है तो हमने लाल मिश की कौंटिटी कम रखी है वेसे इतनी मिश की कौंटिटी काफी है लेकिन अगर आप पराठो को थोड़ा स्पाइसी रखना चाहते हैं तो अपने टेस्ट का कोडिंग लाल मिश की कौंटिटी बढ़ा सकते हैं मसालों को हमने कीमे के साथ अच्छे से मिला लिया और इसी के साथ हमने इसमें आधा कप पानी डाल दिया है क्योंकि ये मटन का कीमा है तो इसे पकने में भी थोड़ी देल लगेगी और मसाले जलना जाए इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा पानी एट किया और अब हम इसे कवर करके पकाएंगे और बीच बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे तो लो फ्लेम पर इसे तब तक पकाएंगे जब तक कीमा जो है वो पूरी तरह कुक ना हो जाए तो कीमे के पूरी तरह पकने तक हमने इसे लो फ्लेम पर 12 से 15 मिनिट के लिए पका लिया है ये आपकी कीमे की quality पर depend करता है कि इसे पूरी तरह cook होने में कितनी देल लगेगी तो इस तरह हमें इसे तब तक cook कर लेना है जब तक कि ये पूरी तरह पकना जाए और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी कीमे की stuffing बन चुकी है हम गेस की flame को off करके इसे room temperature पर ठंडा कर लेंगे तो कीमे की stuffing को room temperature पर अच्छे से ठंडा करने के बाद हमने इसे एक bowl में transfer कर लिया है और अब हम इसमें add कर देंगे medium size की 5 बारिक कटी हुई प्यास तो प्यास को हमने चोपर में बारिक काट लिया है और यहाँ पर हम एक बात का ध्यान देखेंगे कि प्यास को काटने के बाद हम हाथों से निचोड कर इसका सारा पानी निकाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें add करेंगे आधा कब बारिक कटा हुआ हरा धनिया और आधा कब बारिक कटे हुए पुदीने के पत्ते इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे इस स्टेज पर आप चेक कर लें अगर आपको नमक कम लग रहा हो तो आप इसमें नमक एट कर दें अगर मीर्ज की कॉंटिटी कम है तो थोड़ा सा काली मीर्ज का पाउडर इसमें एट कर सकते हैं और इसी के साथ हमारी पराठे की स्टफिंग तयार है और यहाँ पर आटे को रखे हुए आधा घंटा हो चुका है और अब हमें इसे अच्छे से पंच कर लेना है और हाथों से मसल लेना है तो एक से डेड़ मिनिट अग हमें इसे इसी तरह मसलते रहना है और हमने यहाँ पर जो आटा लिया है वो पांच पराठे बनाने के लिए काफी है तो अब हम पराठा बना लेते हैं तो हमने जो आटा लगा कर रखा है उसमें से हमने इस साइस की पांच लोई बना ली और बाकी की लोई को हमने cover करके रख दिया ताकि वो dry ना हो जाए और एक पराठे के लिए हमने एक लोई ली और लोई पर सुखा आटा dust करके हम इसकी रोटी बेल लेंगे तो जितना हो सके उतनी पतली और बड़ी रोटी बेल कर तयार करेंगे तो इस तरह से हमने इसकी एक बड़ी साइस की रोटी बेल कर तयार कर ली है और अब हमें इसमें फीलिंग के लिए अंडों का इस्तेमाल भी करना है तो एक पराठे के लिए हम दो अंडों का इस्तेमाल करेंगे तो एक कटोरी में दो अंडे हमने तोड कर ले लिये हैं और अंडो के हिसाब से हमने इसमें एक चोथाई टीजपून काली मिश पाउडर और एक चोथाई टीजपून नमक डाल कर इसे अच्छे से फेंट लिया क्योंकि हमने ओल्डेडी स्टफिंग में सारे मसाले डाले हुए हैं तो इस टेज पर हमें सिर्फ अंडो के लिए ही नमक और काली मिश पाउडर डालना है अब हमारी बनाई हुई रोटी पर हमने जो अंडे फेंट कर रखे हुए हैं उसमें से अंडो की आधी कॉंटिटी एट करके इसे हाथों से फेला लेंगे और अब हम इस पर एट करेंगे हमारी तयार की हुई स्टफिंग तो तीन से चाट एबल स्पून जितनी कीमे की स्टफिंग एट करके हमें इसे इसके सेंटर में इस तरह से चम्मस से फेला लेना है और अब हमने जो बाकी का अंडा रखा हुआ है उसे पूरा हम इस पर डाल देंगे कीमे की स्टफिंग पर इसे डाल देना है तो इस तरह से हमने दो लेयर अंडे की और बीच की एक लेयर कीमे की बनाई है और इस तो इस तरह से हमने एक पराठा बना लिया है और इसे डीप फ्राइ करने के लिए हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया और केरफुली हमारे बनाए हुए पराठे को हम तेल में रख देंगे और इसे फ्राइ करते वक्त हम गेज की फ्लेम को बिल्कूल मीडियम रखेंगे करते वक्त गेस की फ्लैम को बिल्कूल मीडियम रखना है तो एक तरफ से जैसे ही ये गोल्डन होने लगता है हमें इसकी साइट को चेंज कर देना है और इसकी उपर की साइट पर इस तरह हम थोड़ा-थोड़ा तेल डालते रहेंगे तो अभी ये दूसरी तरफ से सही से फ् रिस्पना हो जाए तो एक पराठा फ्राई हो चुका है हम इसे तेल में से निकाल लेंगे और इसी तरह हमें सारे पराठे रेडी कर लेंगे तो जैसे ही पराठा रेडी करेंगे हम उसे तुरंत तेल में डालकर फ्राई कर लेंगे तो अगर आप पराठे पहले से बनाकर र तो देखिए कितने क्रिस्पी हमारे पराठे बनकर तैयार हुए है बाहर से जितने क्रिस्पी हैं अंदर से उतने ही सोफ्ट है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई